नमस्कार, मैं हूँ प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार बोर्ड बारहवीं एग्जाम फॉर्म भरने की अंतिम तिथि फिर से बढ़ी। कांस्टेबल भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में EOU का बड़ा एक्शन। पीएफआई मॉड्यूल की एनआईए जांच में हुआ बड़ा खुलासा। शिक्षा विभाग में चार सौ उनतालीस प्रिंसिपल के वेतन पर लगाया गया रोक। ईडन गार्डन्स में धूमधाम से सेलिब्रेट होगा विराट कोहली का बर्थडे। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार बोर्ड बारहवीं एग्जाम फॉर्म भरने की अंतिम तिथि फिर से बढ़ी। अगर आप वर्ष 2024 में होने वाले बिहार बोर्ड बारहवीं परीक्षा में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से बारहवीं के स्टूडेंट्स के लिए एग्जाम फॉर्म भरने की अंतिम तिथि को एक बार फिर से बढ़ा दिया गया है। ऐसे में अब छात्र 10 नवंबर 2023 तक अपना एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं। बता दें कि पहले ये एग्जाम फॉर्म भरने की तारीख 5 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई थी। मालूम हो कि यह निर्णय बोर्ड की ओर से छात्रों के हित को देखते हुए लिया गया है। ऐसे में जिन भी छात्र छात्राओं ने अब तक फॉर्म नहीं भरा है वह बिहार बोर्ड की official website senior secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर फॉर्म भर सकते हैं। कांस्टेबल भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में EOU का बड़ा एक्शन। आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा बिहार में कांस्टेबल भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में पहली बार बीते दिन शनिवार को राज्य भर में दर्ज चौहत्तर एफआईआर हेल्पलाइन नंबर एवं ईमेल से मिली महत्वपूर्ण सूचनाओं के आधार पर एफआईआर दर्ज कर एक बड़ा एक्शन लिया गया है। बता दें कि यह एफआईआर नामजद नहीं है। मालूम हो कि इस मामले की जांच के लिए आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा डीआईजी मानवजीत सिंह ढिल्लों के नेतृत्व में तेईस सदस्यीय विशेष जांच दल का गठन किया गया था। वहीं अब आर्थिक अपराध इकाई के स्तर से काफी हद तक मामले की जांच कर ली गई है। बता दें कि इसकी जांच भी बीपीएससी पेपर लीक मॉड्यूल पर ही चल रही है और जल्द ही पूरे मामले में मुख्य अभियुक्त समेत कई अहम बातों का खुलासा होने की संभावना है। जांच के दौरान EOU के हाथ कई बेहद खास जानकारी लगी है। शिक्षा विभाग में चार सौ उनतालीस प्रिंसिपल के वेतन पर लगाया गया रोक। उच्च शिक्षा निदेशक रेखा कुमारी के द्वारा चार सौ उनतालीस प्राचार्य का एक दिन एक नवंबर का वेतन रोकने का आदेश दिया गया है, जिसमें 203 प्राचार्य अंगीभूत कॉलेज के शामिल है तो वहीं 236 प्राचार्य संबंध डिग्री महाविद्यालय के शामिल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार में शिक्षा की बेहतरीन के लिए रोजाना गूगल सीट पर सूचनाओं को अपडेट करने का निर्देश दिया गया है। इसके बाद 26 अक्टूबर से उच्च शिक्षा निदेशालय के उपनिवेशकों के द्वारा रोजाना वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में सूचनाओं को अपडेट कर गूगल सीट भरने को कहा जा रहा, लेकिन फिर भी इसका पालन नहीं किया जा रहा है और भारी लापरवाही बरती जा रही है। इसी को ध्यान में रखते हुए शिक्षा विभाग की ओर से यह एक बड़ा कदम उठाया गया है। CLAT 2024 आवेदन की लास्ट डेट बढ़ी। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो consortium of national law university की ओर से आयोजित संयुक्त विधि प्रवेश परीक्षा के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि अब रजिस्ट्रेशन करवाने की अंतिम तिथि को विस्तारित कर दिया गया है। ऐसे में अब अभ्यर्थी 10 नवंबर तक अपना आवेदन कर सकते हैं। मालूम हो कि पहले आवेदन करने की अंतिम तारीख 3 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई थी।
वहीं आवेदन करने के इच्छुक आवेदक को official website consortium of N L U S dot A C dot in पर जाकर आवेदन करना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके लिए परीक्षा 3 दिसंबर 2023 को आयोजित की जाएगी। मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम में बना वर्ल्ड रिकॉर्ड। बिहार की राजधानी पटना की पाटलिपुत्र की ऐतिहासिक धरती पर वेटरनरी ग्राउंड में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निर्देशन में मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम के तहत आज मेरे देश की धरती एक दीप भारत माता के नाम कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसकी अध्यक्षता केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे के द्वारा की गई। बता दें, कार्यक्रम में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है। दरअसल ग्यारह लाख ग्यारह हजार रंगीन दियों से अखंड भारत माता की ज्योति की छवि बनाते हुए यह रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज किया गया है। इस कार्यक्रम में बनारस से आए कलाकारों के द्वारा एक से बढ़कर एक प्रस्तुति दी गई है। वहीं इस कार्यक्रम में कई स्कूलों के छात्र छात्राएं भी मौजूद रहे। इस संबंध में केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे के द्वारा कहा गया कि यह बड़ा ही गौरव का क्षण है कि ग्यारह लाख ग्यारह हजार दियों से अखंड भारत की छवि बनाई गई, जो वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मेरी माटी मेरा देश के तहत देशवासियों में राष्ट्रीयता का भाव जगाने की कोशिश की है। बता दें कि कार्यक्रम में कुम्हार के द्वारा दिए गए दियों को लेकर कुम्हार को राज्यपाल के हाथों से सम्मानित भी किया गया। पीएफआई मॉड्यूल की एनआईए जांच में हुआ बड़ा खुलासा। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के फुलवारी शरीफ और इससे जुड़े मोतिहारी मामले की जांच पिछले वर्ष जुलाई से एनआईए के द्वारा की जा रही है। वहीं जैसे जैसे अब उसके जांच का दायरा बढ़ रहा है, वैसे वैसे कई बड़े खुलासे हो रहे हैं। बता दें कि अब जो जानकारी निकलकर सामने आई है उसके अनुसार पीएफआई ने न सिर्फ फुलवारी शरीफ बल्कि इसके अलावा पटना और आसपास के कुछ शहरों में भी अपना ठिकाना बना रखा था। वहीं पीएफआई के अलावा दो तीन और कट्टरपंथी विचारधारा को पोषित करने वाले संगठन बनाए गए हैं, जिनमें वहादत ए इस्लामी हिंद और वहादत ए इस्लामी प्रमुख हैं। यह अलग अलग स्थानों पर छोटे संगठनों में लोगों को, खासकर युवाओं को भड़काने का काम करते थे। इसके साथ ही जांच में यह भी खुलासा हुआ है कि इन संगठन के लोगों के द्वारा बीते शुक्रवार को नमाज के बाद राज्य के कई स्थानों पर किसी मुद्दे को लेकर तनाव बढ़ाने का काम किया गया था। बता दें कि जांच में यह खुलासा हुआ है कि student Islamic movement of India के प्रतिबंध होने के बाद इसके मुख्य लोगों के द्वारा बिहार में पीएफआई की जड़ें मजबूत करने के लिए खास तौर से पहल की गई है। नियोजित शिक्षकों पर बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ की सीएम नीतीश से बड़ी मांग। राज्य के सभी कोटि के नियोजित शिक्षकों को सरकारी सेवक का दर्जा देने को लेकर बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव व पूर्व सांसद शत्रुघ्न प्रसाद के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मांग की गई है। उन्होंने कहा है कि नियोजित शिक्षकों को बगैर किसी परीक्षा के अविलंब संविधान के अनुच्छेद 309 के अंतर्गत सरकारी सेवक का दर्जा दे दिया जाए और साथ ही 11 जुलाई 2023 के शांतिपूर्ण व अहिंसक धरना प्रदर्शन में भाग लेने वाले हजार से भी अधिक प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों के निलंबन एवं वेतन कटौती के आदेश को भी निरस्त कर दिया जाए। इसके साथ ही शत्रुघ्न प्रसाद सिंह के द्वारा बेहतर शिक्षा एवं पढ़े लिखे बेरोजगार युवा युवतियों को अध्यापक के रूप में नियुक्ति करने का कीर्तिमान स्थापित करने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को बधाई भी दी गई है।
बिहार में तीन दशमलव छह एक करोड़ रुपए की बिजली हुई चोरी। एक तरफ जहां बिहार में बिजली व्यवस्था में सुधार लाने के लिए बिहार सरकार की ओर से तेजी से स्मार्ट मीटर लगाए जा रहे हैं, उपभोक्ताओं को बेहतर बिजली कनेक्शन उपलब्ध करवाया जा रहा, तो वहीं दूसरी ओर कई लोग ऐसे भी हैं जो बिजली चोरी करने से बाज नहीं आ रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला मुजफ्फरपुर का है, जहां एनबीपीडीसीएल मुजफ्फरपुर अंचल के इंजीनियरों के द्वारा मीनापुर के पखनाहा स्थित एक आयरन कंपनी के यहां छापेमारी की गई तो 33 केवीए लाइन में मीटर से मीटरिंग यूनिट को जोड़ने वाले कंट्रोल केबल में छेड़छाड़ कर बिजली चोरी पकड़ी गई। इसके बाद बिजली कंपनी के द्वारा लोहा फैक्ट्री के प्रोपराइटर विनोद जायसवाल पर तीन दशमलव छह एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है और पूर्वी सब डिवीजन के सहायक अभियंता पानापुर के द्वारा आप मीनापुर में प्राथमिकी दर्ज की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह उत्तर बिहार का सबसे बड़ी बिजली चोरी है और यह चोरी बीते तीन महीने से की जा रही थी। वहीं इस संबंध में अधीक्षण अभियंता पंकज राजेश के द्वारा बताया गया है कि बिजली की चोरी रोकने के लिए लगातार कार्रवाई करती रहेगी। सरपंच ने केके पाठक को पत्र लिखकर शिक्षकों को नौकरी से हटाने की की मांग। बीते दिन शनिवार को सिवान प्रखंड के सहसरांव पंचायत के सरपंच मुकेश कुमार सिंह के द्वारा बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव केके पाठक को निबंधित डाक से पत्र भेजकर चार शिक्षकों पर फर्जी होने का आरोप लगाते हुए उनका नियोजन रद्द करने का आग्रह किया गया है। उनके इस पत्र में दो हज़ार छह में नियोजित शिक्षकों की सेवा से बर्खास्त करने के संबंध में निदेशक प्राथमिक शिक्षा विभाग बिहार के पत्रांक चार सौ पचास दिनांक छब्बीस मार्च दो हज़ार इक्कीस एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारी सिवान के ज्ञापांक एक हजार एक सौ सत्ताईस दिनांक बीस मई दो हज़ार इक्कीस एवं वीडियो भगवानपुर के पत्रांक तीन सौ छप्पन दिनांक ग्यारह फरवरी 2023 में वर्णित तथ्यों को हवाला देते हुए कहा गया है। बता दें कि उन्होंने पत्र में जिन चार शिक्षकों के नियोजन को रद्द करने की मांग की है, उनमें प्रेम पुतुल कुमारी मध्य विद्यालय जुआफर, बलिराम राय नया प्राथमिक विद्यालय माली टोला मुंदीपुर, प्रमोद कुमार पंडित प्राथमिक विद्यालय सोनवर्षा तथा जयप्रकाश सिंह प्राथमिक विद्यालय दिलशादपुर का नाम शामिल है। वहीं इस संबंध में प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी श्रवण कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि सभी शिक्षकों का वेतन बंद है, लेकिन वह अभी भी अपने विद्यालय में बने हुए हैं। ये चारों शिक्षक वरीय अधिकारियों के आदेश के विपरीत न्यायालय की शरण में गए हुए हैं। बिहार के शिक्षकों को मिलेगा आवास। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा पटना के गांधी मैदान में नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र तो बांट दिया गया है, वहीं अब शिक्षकों को आवास भी दिया जाएगा। दरअसल बिहार सरकार की ऐसी योजना है कि शिक्षकों को उनके विद्यालय के पास ही आवासन की सुविधा उपलब्ध करवाई जाए, जहां बेहतर व्यवस्था भी उपलब्ध हो। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार पूरे देश में ऐसा पहला राज्य बनेगा जो शिक्षकों को आवास की सुविधा देने वाला है। मालूम हो कि बिहार सरकार की इस पहल से लगभग पांच लाख से अधिक शिक्षकों को इसका लाभ मिलेगा। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा शिक्षकों को आवास देने के लिए दो तरह के मॉडल तैयार किए गए हैं, मॉडल एक और मॉडल दो। मॉडल एक के तहत पहले से बने मकानों के लिए मकान मालिकों से रेंट या लीज पर शिक्षा विभाग के द्वारा मकान ली जाएगी, तो वहीं मॉडल दो के तहत जिला, अनुमंडल और प्रखंड स्तर पर निजी कंपनियां अपने खर्च पर मकान बनाएंगे और इसके बाद उन्हें शिक्षा विभाग को लीज पर देंगे।
सुबह सुबह सीएम नीतीश पहुंचे जदयू अध्यक्ष ललन सिंह के घर। इन दिनों बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने दल के नेताओं के घर पर अचानक जाकर उनसे मुलाकात कर रहे हैं। इसी कड़ी में आज सुबह सुबह मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी पार्टी जेडीयू के अध्यक्ष ललन सिंह के घर पहुंचे, जहां उन्होंने ललन सिंह के घर में कुछ समय बिताया और फिर वहां से रवाना हो गए। बता दें कि ललन सिंह और नीतीश कुमार के बीच हुई इस मुलाकात को शिष्टाचार का मुलाकात बताया जा रहा है। वहीं इसके अलावा आज सीएम नीतीश ने जदयू के पूर्व बिहार प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह से भी मुलाकात की, जिससे कि अब राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज हो गई है। मालूम हो कि इससे पहले राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव भी सीएम नीतीश से मिलने के लिए बीते दिन मुख्यमंत्री आवास पहुंचे थे। वहीं कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के द्वारा भी सीएम नीतीश से फोन पर बातचीत की गई थी। सात नवंबर को बेगूसराय और समस्तीपुर में लग रहा रोजगार मेला। अगर आप बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि सात नवंबर को बिहार के बेगूसराय में रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है, जिसकी जानकारी जिला नियोजनालय कार्यालय के द्वारा दी गई है। बता दें कि इस एक दिवसीय रोजगार मेला का आयोजन बेगूसराय के नियोजनालय में किया जाएगा, जिसमें सेल्स रिप्रेजेंटेटिव के पद पर बहाली ली जाएगी। इस बारे में बेगूसराय के नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि पुरुष अभ्यर्थियों को सेल्स रिप्रेजेंटेटिव के पद पर बेगूसराय और समस्तीपुर में रोजगार दिया जाएगा। इसके तहत उन्हें आठ हजार से लेकर बारह हजार रुपए तक सैलरी मिलेगी। वहीं पीएफ सहित अन्य कई सुविधा भी उपलब्ध कराई जाएंगी। बता दें कि इस जॉब कैंप में मैट्रिक पास से लेकर ग्रेजुएट अभ्यर्थी जिनकी उम्र सीमा बीस से चालीस वर्ष तक है वह भाग ले सकते हैं। हालांकि इस जॉब कैंप में शामिल होने के लिए अभ्यर्थियों का एनसीएस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। नवनियुक्त शिक्षकों के वेतन पर आरसीपी सिंह ने पूछा सवाल। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा चयनित नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांट दिया गया है। वहीं अब पूर्व केंद्रीय मंत्री और भाजपा नेता आरसीपी सिंह के द्वारा नवनियुक्त शिक्षकों के वेतन को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से एक बड़ा सवाल किया गया है। उन्होंने कहा कि जिन शिक्षकों की बहाली हो रही है उन्हें वेतन कैसे दिया जाएगा। तैंतीस साल से राज कर रहे लालू और नीतीश ने सरकारी खजाने को कंगाली की हालत में पहुंचा दिया है। इसका खामियाजा न सिर्फ शिक्षकों को बल्कि दूसरे सरकारी कर्मचारियों को भी भुगतना होगा। उन्होंने बताया कि बिहार सरकार अपने बूते पर एक साल में केवल पैंतालीस हजार करोड़ रुपए राजस्व जुटा पाती है, जबकि पहले से ही वेतन और पेंशन के मद में नब्बे हजार करोड़ रुपए का खर्च आता है। अब तक तो केंद्र सरकार और बैंक को समेत दूसरे वित्तीय संस्थानों के लोन के सहारे काम चल रहा था, लेकिन अब जिन शिक्षकों की बहाली हो रही है उन्हें वेतन कैसे दिया जाएगा, इसका जवाब सीएम नीतीश को देना चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर सरकार के द्वारा सही आंकड़ा जारी किया जाता है तो यह बात निकलकर सामने आ जाएगी कि किस तरह बिहार के युवाओं को नौकरी के नाम पर ठगा गया है। ईडन गार्डन में धूमधाम से सेलिब्रेट होगा विराट कोहली का बर्थडे। आज यानी कि 5 नवंबर को भारतीय क्रिकेट टीम के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली का पैंतीसवां जन्मदिन है। ऐसे में आज भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दोपहर दो बजे से कोलकाता के ईडन गार्डन में विश्व कप 2023 का मुकाबला भी खेला जा रहा है। इसी को देखते हुए विराट कोहली के जन्मदिन को खास बनाने के लिए बंगाल क्रिकेट संघ की ओर से खास तैयारी की गई है। बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो कैब की ओर से कोहली के लिए एक खास केक की व्यवस्था की गई है, जिसे आज ईडन गार्डन स्टेडियम में मैच के बीच होने वाले ब्रेक में काटा जाने वाला है। इसके साथ ही उपहार स्वरूप संघ की ओर से एक बल्ला भी तैयार किया गया है। वहीं मैदान पर दर्शकों को सत्तर हजार मास्क भी बांटे जाएंगे। यह मास्क विराट कोहली के होंगे। ऐसे में आज विराट कोहली का जन्मदिन बहुत ही खास होने वाला है। भारतीय टीम का कोचिंग स्टाफ और खिलाड़ी साउथ अफ्रीका पर जीत दर्ज कर उन्हें तोहफा देने की भी पूरी कोशिश करेंगे। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव चार दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव दो एक रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव एक नौ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव नौ एक रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ चार रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव छह नौ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात चार रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है प्रिंस कुमार सिंह, रंजीत मिश्रा, गोनर शर्मा, मोहम्मद असलम, नीरज आर्यन, मदन कुमार, मोहित, मुटु रंगीला, सुशीला कुमारी, सूर्य भूषण, बिट्टू कुमार, संजीव कुमार, चंदन कुमार, अर्जुन राम, अंकित, अनिल कुमार भगत। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार बिहार युवाओं को रोजगार देने में सफल हो रहा है या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।